Hey everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी के साथ एक इंपॉर्टेंट अपडेट शेयर करने वाला हूं जो कि AIIMS BSc nursing and paramedical counselling 2022 से रिलेटेड होने वाला है। ठीक है, तो आप सभी जो भी ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने पैरामेडिकल और नर्सिंग के काउंसलिंग में पार्टिसिपेट किया था, और वो भी मैं बात जो कर रहा हूँ ओपन राउंड के काउंसलिंग के बारे में कर रहा हूँ। ठीक है, तो ओपन राउंड की जो काउंसलिंग है उसका नोटिस आपका सिक्सटीन्थ ऑफ नवंबर को आया था 2022 में, और उसके बाद जो है जो भी प्रोसीजर था उसका वो स्टार्ट हुआ था, उसके बाद रिजल्ट आया था, फिर जिसको भी कॉलेज अलॉट हो गया था, ठीक है, वहां उन्होंने एडमिशन ले लिया था। फिर उसके बाद जो है आपकी आ, मतलब काफी सारी एक्सपेक्टेशंस थी, और मैंने भी आपको बताया था कि इसके बाद भी जो है एक स्ट्रे वैकेंसी राउंड जैसा कुछ हो सकता है, लेकिन वो राउंड हुआ नहीं था। ठीक है, तो अभी भी जो है कोई ए, मतलब इसका कोई ऐसा अपडेट नहीं कि राउंड होगा। इस इस वीडियो में जो मैं डिस्कशन कर रहा हूँ वो मैं फीस के रिगार्डिंग कर रहा हूँ। ठीक है, तो अब जो है आप देख सकते हो नवंबर में हुआ था, मतलब सिक्सटीन्थ ऑफ नवंबर को इसका नोटिस आया था, और अब लगभग जो है दो महीने से ज्यादा हो चुके हैं। तो अब मुझे मतलब एक परसेंट भी प्रोबेबिलिटी यहाँ पर नहीं लग रही कि आपको यहाँ पर राउंड होने वाला है। ठीक है, एक बार को अभी कुछ दिन पहले मेरे को लगा था कि एक, एक राउंड और हो सकता है, क्योंकि जो इन्होंने क्राइटेरिया लगाया था फिफ्टी परसेंट वाला कि फिफ्टी परसेंट से जिसके कम मार्क्स होंगे, अनरिजर्व डीडब्ल्यूएस की बात कर रहा हूँ, तो उनको जो है पार्टिसिपेट नहीं करने दिया गया था। तो मेरे को ऐसा लग रहा था कि उनको हो सकता है कि पार्टिसिपेट करने दिया जाएगा, क्योंकि ऐसा हुआ था उत्तराखंड में भी सेम केस हुआ था। तो उत्तराखंड में जो स्टेट नर्सिंग का एग्जाम हुआ था उसकी भी जो काउंसलिंग हुई थी फर्स्ट राउंड की और सेकंड राउंड की, तो उसमें जो है उन कैंडिडेट्स को रोक दिया गया था जिनका 50% से कम स्कोर था। ठीक है, उनको अलाउ नहीं किया गया था। लेकिन उसके बाद जो है उत्तराखंड के जो मतलब काउंसलिंग अथॉरिटी थी, आ, मतलब एच एन बी यू जो काउंसलिंग अथॉरिटी थी, उन्होंने I N C से परमिशन ले ली थी ऐसे कैंडिडेट्स को अलाउ करने के लिए जिनका स्कोर जो है 50% से कम था, और ये न्यूज में भी आया था। ठीक है, तो मेरे को ऐसा चांस लग रहा था कि हो सकता है क्या पता कि एम्स में भी कर दे, क्योंकि एम्स में भी काफी ज्यादा वेकेंट सीट्स थी और उत्तराखंड में भी सेम ही सीन हुआ था कि यहाँ पर काफी ज्यादा मतलब ऐसा था कि कुछ कॉलेजेस में तो सिर्फ आप सोच सकते हो कि फिफ्टी में से जो है फाइव कैंडिडेट्स का एडमिशन हुआ था, क्योंकि स्कोर जो था सभी का कम आया था। ठीक है ना, तो यहाँ पर एम्स में भी ऐसा ही था कि काफी सारी सीट्स वैकेंट थी, तो मुझे लग रहा था, लेकिन अभी मेरे को ऐसा कोई चांस लग नहीं रहा कि फ्यूचर में कोई इसका राउंड होने वाला है। ठीक है, तो अब आप इसकी एक्सपेक्टेशन तो छोड़ दो, तो जो नेक्स्ट ईयर के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं वो अभी से तैयारी करो, क्योंकि ज्यादा टाइम है नहीं। जून में आपका एग्जाम हो जाएगा, अप्रैल में इसके एप्लीकेशन फॉर्म्स आ जाएंगे। ठीक है, तो जून मतलब मई तक का आपके पास टाइम है, जनवरी ऑलमोस्ट यहाँ पर खत्म हो चुका है। ठीक है, तो फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, यानी कि आपके पास फोर मंथ्स का ही सिर्फ यहाँ पर टाइम रह गया है। तो जो एम्स को अचीव करना चाहता है वो अभी से अपनी प्रिपरेशन में लग जाए। ऑलरेडी मैं इस पर वीडियो बना चुका हूँ कि आ, मतलब इसकी प्रिपरेशन वगैरह कैसे करनी है, उसका लिंक देख लेना, कमेंट सेक्शन में मैं पिन कर दे रहा हूँ। ठीक है, जिसने नहीं देखा है। तो अब जो यहाँ पर डिस्कशन मेरा था उस पर हम वापस आ जाते हैं। तो बेसिकली मैं डिस्कशन कर रहा था फीस के बारे में। तो ओपन राउंड की काउंसलिंग में आप यहाँ पर देख सकते हो ठीक है, ये सेवेंथ पॉइंट देख सकते हो, ओपन राउंड की काउंसलिंग में ये लिखा था कि the candidates are required to deposit the amount of rupees twenty five thousand for BSc honours nursing and rupees five thousand for BSc paramedical courses. ठीक है, तो ये आपको सिक्योरिटी डिपॉजिट जो है वो ओपन राउंड की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने के लिए जमा करना था। तो आप में से जिसने ओपन राउंड की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट किया था उन सभी कैंडिडेट्स ने जो है अगर बीएससी नर्सिंग के लिए पार्टिसिपेट किया था तो आपने ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज पे करे होंगे एज अ सिक्योरिटी डिपॉजिट और फाइव थाउजेंड रुपीज पे करे होंगे अगर आपने पैरामेडिकल के लिए पार्टिसिपेट किया था। ठीक है, तो एक कैंडिडेट ने मुझे परसों ही इंस्टाग्राम पे मैसेज किया था कि उसका जो है रिफंड आ गया है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का। ठीक है, उसका नर्सिंग का था, तो वो एक्चुअली उसके बाद मतलब उसको ओपन राउंड में सीट नहीं मिली थी, ठीक है, और उसके बाद कोई राउंड हुआ नहीं, तो ओपन राउंड का जो सिक्योरिटी फीस था ट्वेंटी फाइव थाउजेंड वो उसके अकाउंट में वापस आ गया है। तो मेरे को आपको यही बताना था कि उस कैंडिडेट का अगर वापस आ गया था तो आप में से ऐसे जो भी कैंडिडेट हैं जिनका ट्वेंटी फाइव थाउजेंड या फिर five thousand rupees security deposit वापस आना था, तो प्लीज अपने बैंक अकाउंट चेक कर लो, उसका स्टेटमेंट निकलवा लो, ठीक है, ताकि आपको ये कंफर्म हो जाए कि आपका अमाउंट आया है या नहीं आया है। ठीक है, इन केस अगर आपका अभी अमाउंट नहीं आया है, आपने मतलब जिस बैंक अकाउंट से किया था उसी सेम बैंक अकाउंट में आपका अमाउंट जो वो क्रेडिट होगा, तो वही बैंक अकाउंट का स्टेटमेंट एक बार चेक कर लेना। ठीक है, इन केस अगर अभी नहीं आया है तो दो चार दिन का और वेट करो, क्योंकि ये जो है मतलब सभी कैंडिडेट्स का एक साथ नहीं आ जाता, मतलब क्या बोलते हैं बैच वाइज आता है, मतलब ये क्या करते हैं एक एक बैच बना देते हैं कि इतने कैंडिडेट्स का इस तारीख को डाल देंगे, इतने कैंडिडेट्स का इस तारीख को डाल देंगे, तो विद इन वन वीक जो है आपका अमाउंट आ जाना चाहिए। अगर विद इन वन वीक भी नहीं आता, मतलब उस कैंडिडेट का अगर परसों आया और परसों जो है ट्वेंटी सेवन डेट थी, ठीक है, तो ट्वेंटी सेवन से अगर हम वन वीक अप्रोक्सीमेटली लगाएं तो लगभग दो तीन तारीख तक आप अपना देख लेना, बैंक अकाउंट चेक करते रहना। इनकेस तब भी नहीं आता फिर आप अपने बैंक अकाउंट में एक बार आ, मतलब उनसे बोलना कि मेरा एक अमाउंट आना था इतने था, इतने थाउजेंड का, मतलब ट्वेंटी फाइव का फाइव का जो भी आपका था, तो उनसे एक बार पता करना कि एम्स की तरफ से अमाउंट आना था तो क्या आपके पास आ गया है, क्योंकि मुझे इसकी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिली। तो आप अपने एक बार बैंक में कंफर्म करना, ठीक है। और उसके बाद भी आपको वहां से कोई क्लू नहीं मिलता है तो फिर आप एम्स को मेल करना अपने जो भी आपका केस होगा उसके रिगार्डिंग, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन मैं इसीलिए दे रहा हूं क्योंकि अभी होना जो अभी जो होना होगा वो हो जाएगा, और फिर मतलब ये है कि आपको सपोज पता ही नहीं लग पाया इसके बारे में, अगर कोई इन्फॉर्मेशन ही नहीं होती तो फिर क्या होता कि आपको पता नहीं लगता, और सपोज किसी वजह से, किसी टेक्निकल एरर की वजह से अगर वो अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट नहीं होता तो फिर बाद में भी वो शायद आपको नहीं मिलता, ठीक है। तो जो टाइम पर काम हो जाता है वो हो जाता है, क्योंकि बाद में फिर उसकी एक्सपेक्टेशन रखना बेकार है, ठीक है। तो इसीलिए मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा था क्योंकि मुझे किसी कैंडिडेट ने बोला था। अब आप जो है अपना बैंक अकाउंट चेक करना, और प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है, अगर कोई भी ऐसा कैंडिडेट है जिसको पता लग जाता है कि मेरा भी अमाउंट आ गया तो मुझे कमेंट सेक्शन में एक बार जरूर बता देना, ताकि मुझे आ, कुछ और कैंडिडेट से भी पता चल पाए कि ये बात जो है सच है कि मतलब आ, और बाकी लोगों का भी जो है अमाउंट यहाँ पर क्रेडिट हो चुका है, ठीक है। तो इतना सा जो है अपना एफर्ट कर देना मेरे लिए, ताकि सभी स्टूडेंट्स के लिए भी ये मतलब जो है गुड हो जाए, ठीक है। तो बस ये इन्फॉर्मेशन मुझे आप सभी को देनी थी और बाकी इस साल के लिए प्रिपेयर करो अगर आपका लास्ट ईयर नहीं हो पाया था। अब काउंसलिंग का कोई चांस नहीं है, काउंसलिंग के किसी भी राउंड का कोई चांस नहीं है, नहीं है, ठीक है। मतलब जो था हो चुका है, क्योंकि अब दो महीने ऑलरेडी हो चुके हैं। अगर इसके बाद कोई और नोटिस आना होता है ओपन राउंड के काउंसलिंग के बाद तो विद इन वन मंथ आ जाता, ठीक है। लेकिन कोई भी नोटिस नहीं आया। आप लोग बोल भी रहे थे कि वीडियो बना दो, वीडियो बना दो इसके ऊपर कि राउंड होगा नहीं होगा। तो जब तक मुझे कोई ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती तो मैं ऐसे फालतू की वीडियोस नहीं बनाता हूँ कि ये राउंड हो सकता है, ये अब हो जाएगा, अब हो जाएगा, तो ऐसा कोई फायदा नहीं आपका टाइम वेस्ट करने का, ठीक है। तो उससे अच्छा ये है कि आप अपने नेक्स्ट ईयर के एग्जाम पे फोकस करो, मतलब नेक्स्ट क्या अपकमिंग ईयर, ये जो 2023 है इसके एग्जाम पर फोकस करो, अच्छे से प्रिपेयर करो, आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। और बाकी मैं आपको गाइड करने के लिए हुई तो मैं आपको अपनी गाइडेंस देता रहूंगा, क्योंकि ऑलरेडी दो साल से मैं सभी को गाइड कर रहा हूँ इसके एग्जाम के रिगार्डिंग, तो आपको जो है इस साल भी आ, मेरी हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन I hope आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। इसके रिगार्डिंग कुछ भी डाउट होता है तो या तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना या फिर मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो। इंस्टाग्राम का जो लिंक है वो मैंने कमेंट सेक्शन में पिन किया हुआ है, ठीक है। तो अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज इसको जरूर लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो, क्योंकि अगर इस साल अगर आप एम्स की प्रिपरेशन कर रहे हो बीएससी नर्सिंग पैरामेडिकल कोर्स की या फिर किसी अदर स्टेट के एग्जाम्स की भी कर रहे हो तो आपके लिए ये चैनल जो है काफी ज्यादा हेल्पफुल रहने वाला है। Okay, so thank you and have a nice day.